Chamatkar Church tv में आपका स्वागत है। परमेश्वर के लोगों, आज चर्च के असलियत प्रोग्राम में हमारे बीच में सिस्टर हैं और उनका नाम है नारायणी। सो नारायणी बहन जी, आप जब चर्च में नहीं आने लगे थे उसके पहले आपका कैसे जीवन था?
बहुत बीमार रहते थे।
बीमार रहते थे आप लोग। हम्म।
हाँ, दुष्ट आत्मा का अटैक था।
दुष्ट आत्मा,
हाँ, तीन तीन मसानियाँ थी।
तीन तीन मसानियाँ थी, दुष्ट आत्मा का अटैक था। तो आ, मसानी के बारे में मैंने सुना है, बहुत से लोग कहते हैं मसानी थी, क्योंकि मेरी माँ भी यही कहती थी। तो मसानी तो ये होती है कि वो आ, कहते हैं कि वो जान लेकर जाती है, उसको टाइम दिया जाता है, अभी इतने दिनों में इस, इसको मारना है, इतने दिनों में ये करना है, वही मसानी। आप क्या, आप किसको समझते हैं मसानी क्या होती है?
मसानी जो मसानों में से जगाई जाती है, तांत्रिक जगाते हैं, मुर्दे जगाए जाते हैं।
अच्छा, मसानी मसानों में से जगाई जाती है।
हाँ, मुर्दों में से जगाते हैं, तांत्रिक जगाते हैं।
मसाने किसको कहते हैं? अच्छा, ठीक है। तो आ, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो आ, है आ, जैसे पंजाबी में सिमे भी कह देते हैं, मड़ियाँ कह देते हैं। आ, मैं आपको ऐसा कहूँ कि जहाँ पर आ, मुर्दों को आ, जलाते हैं, संस्कार कर देते हैं, जहाँ मुर्दों को जलाते हैं और उनको जब जला देते हैं तो वो आ, उनकी जो पंजाबी में कहते हैं फुल चुगना, और जो मतलब जन की उनकी हड्डियां जो होती हैं उनको इकट्ठा करने से पहले वो राख इकट्ठी कर रखी होती थी, हाँ, उससे पहले उसको जगा लेते हैं।
हाँ। हाँ, पहले ही जगा लेते हैं। हाँ, पहले ही जगा लेते,
मतलब उसकी हड्डियां इकट्ठी करने से पहले, मतलब जैसे जिस रात को आ, मतलब जैसे आ, कोई मरा और उसका संस्कार कर दिया, संस्कार करना से जब आ, वो उसमें से हड्डियां अभी लेकर जानी होती है उन्होंने, उससे पहले ही उसमें से उसको जगा, उसके पहले उसको जगा लेते हैं, तांत्रिक तांत्रिक जगा लेते हैं।
उससे पहले ही जगा लेते हैं। हाँ, उससे पहले ही जगा लेते हैं। हाँ,
और इसलिए मैं, मैंने देखा है कई बार संस्कारों में हम लोग जाते हैं दूसरे लोगों के कि कोई मर जाए तो उसको वो जब जलाते हैं तो जलाते ही वो एक हड्डी वहां से उठाकर कहीं और, हाँ, ये एक हड्डी जाकर उसको छुपा देते कहीं भी, कहते नहीं तो हड्डियां यहीं पड़ी रहेगी तो ये इसको जगा लेंगे, मसानी जगा लेंगे, तांत्रिक जगा लेंगे।
उठा और खिलार देते हैं उसको पहले। हाँ, जगा लेंगे।
तो तांत्रिक ऐसा करते हैं। तो आ, जो आ, मैं कहूँ कि शमशान घाट होता है, ये शब्द आप समझ जाते होंगे। शमशान घाट में जो मुर्दे को जलाते थे, जब उसको आग लगा दी थी या जला दिया जाता था, तो आ, कुछ ऐसी रीति है कि तीसरे दिन के दूसरे दिन आ, उसके वो आ, हमारे कहते हैं फूल चुगना और उसकी हड्डियों को इकट्ठा करते हैं, जैसे नाखून होते हैं, दांत होता है ऐसा, और फिर वो किसी जगह पर आ, वो उसको जाकर पानी में डालकर आते हैं, जो उनकी जगह होती है, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा।
तो उससे पहले तांत्रिक जो होते थे उससे पहले रात को उसको दुष्टात्मा को जगा लेते हैं, मतलब बुला लेते हैं, अपने वश में कर लेते हैं, अपने वश में कर लेते हैं, है ना।
जगा लेते हैं। बुला हाँ अपने वश में कर लेते हाँ।
तो जब वो तांत्रिक अपने वश में कर लेते हैं उसके बाद वो उसको भेजते हैं भी तो उनके उधर जा जाओ।
हाँ।
मसानी अपने आप, मैं मुझे यहाँ तक मालूम है मसानी अपने आप नहीं जाती किसी को भी, भेजते हैं, है ना।
नहीं वो भेजते हैं तांत्रिक हाँ।
जो भूत होती है, जहाँ आम दुष्टात्माएं होती हैं, वो दुष्टात्माएं हैं जो होती हैं वो तो किसी को भी पकड़ लेती हैं, लेकिन ये जो मसानी होती है ये तो कोई तांत्रिक भेजता है तो आती है, तांत्रिक भेजता है।
तांत्रिक ही भेजता है हाँ।
तो आ, आ, तांत्रिक किसी तांत्रिक ने आपके ऊपर भेजी हुई थी मसानियाँ?
जी हाँ जब वो तो बोलती थी मसानी तो वो कहती थी मेरे को किसी ने भेजा है मेरे को पचास बकरे दे के भेजा है।
पचास बकरे बलिदान देकर तो मसानी को भेजा हुआ है आपके।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप मतलब मैं नहीं कहना नहीं चाहता किसी ने किया आपके ऊपर, तो लेकिन आपके ऊपर ऐसे मतलब वो तो मसानी आती थी।
हाँ।
तो फिर मसानी क्या करती, क्या क्या होता था?
हाँ। मसानी मेरे को जैसे बीमार कर देती जैसे खेलते हैं दुष्ट आत्मा वैसे खेलने लग जाती बीमार हो जाती।
अच्छा, दुष्ट आत्मा खेलती जैसे वो मतलब सिर ऐसे हिलाते हैं वो वैसे खेल वैसे खेलने लग जाए।
हाँ। वैसे हो जाती बीमार हो जाती फिर मंजे में पड़ जाती कुछ नहीं होता था ना खाया पिया जाता था बस ऐसी पड़ी रहती थी।
हम्म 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 हम्म। कितने साल रही ऐसे मसानियाँ ये दुष्ट आत्मा?
ये पाँच छः साल रही मेरे साथ।
पाँच छः साल तक रही।
हाँ।
हाँ हाँ। तो
शादी के बाद पाँच छः साल तक मैं बीमार रही।
हम्म तो और कोई बीमारी या कोई और दुख जाओ कोई और तो
वो बीमार उसी दुष्ट आत्मा की वजह से मसानिया की वजह से मैं बीमार रहती मेरे को सांस की प्रॉब्लम हो गई थी।
सांस की प्रॉब्लम यानी दमा जिसे कह देते हैं, दमा अस्थमा कह देते हैं, दमा कहते हैं।
हाँ हाँ। डॉक्टर कहते थे दमा हो गया है वही हमेशा मशीन रखनी पड़ेगी हमेशा मशीन रखती थी मैं अपने पास में।
हाँ। अच्छा, अपने पास मशीन रखते थे, सांस सांस लेने वाली अपने पास साथ मशीन रखते थे, रात और दिन भी कहीं रिश्तेदारी में जाते तो भी साथ लेकर, रिश्तेदारी में जाओ, काम पर जाओ, कहीं भी जाओ।
हाँ रात दिन हाँ रात दिन हमेशा अपने पास ही रख हाँ। कहीं भी जाती तो मैं अपने साथ ही रख कहीं भी जाओ मेरे से ऐसे कोई झाड़ू वगैरह ये काम नहीं होता था फिर।
अच्छा,
जैसे पशुओं को चारा डालना वगैरह कोई काम नहीं होता था। घर का भी नहीं होता था यहाँ यहाँ तक कि मैं खाना भी नहीं बनाती थी बनता ही नहीं था मेरे से।
ठीक कोई नहीं।
मेरे पति करते थे सारा काम।
अच्छा, खाना भी नहीं बनता था आपसे?
नहीं खाना भी नहीं बनता था मेरे से।
अच्छा, तो फिर वो मतलब मशीन जो सांस लेने वाली मशीन थी वो चौबीसों घंटे अपने पास रखते थे, तो मतलब सांस चढ़ जाता था, द, दमा था जैसे जाओ, तो फिर तो आप तो आपको चलना मुश्किल, उठना
हाँ। चौबीस घंटों में अपने पास रखती थी उसको। सा, हाँ सांस चढ़ जाता था। चलना क्या मैं तो लेटरिन बाथरूम के लिए भी दुखी थी।
हम्म
वहाँ लेटरिन बाथरूम तक जाने के लिए बहुत दिक्कत हो जाती थी।
हम्म हम्म
अगर उसमें जैसे कोई दवाई मशीन में डालते हैं वो ख़त्म हो गई है ना तो यहाँ मैं मंजे से हिल नहीं सकती थी पानी तक ले नहीं सकती थी अपने आप।
हम्म।
मैं अपने पास किसी ना किसी को एक को रखती तो भी कोई मेरा सहारा बने।
तो उस, उससे नाक में सांस लेते थे या मुंह में? मुंह से लेते थे उसमें।
मुंह से लेती थी। हाँ मुंह से उसमें एक कैप्सूल डालते थे और मुंह से सूंघती थी फिर।
अच्छा, उसके अंदर कैप्सूल डाल देते थे, मतलब दवाई जो होती थी उस कैप्सूल उसके अंदर मशीन के अंदर डालते थे, तो फिर वो आप सांस वो मुंह से सूंघते थे, तो उससे फिर आप सांस आना ठीक हो जाता था, दमे की बीमारी होगी।
हाँ। हाँ मुंह से मैं सूंघ लेती थी हाँ। हाँ। डॉक्टर कहते हैं इसको तो दमे की बीमारी हो गई है। हाँ।
तो फिर आप जब ये तो बहुत ज़्यादा लंबी बड़ी होगी ना, जो 24 घंटे आपको अपने साथ रखनी पड़ती थी मशीन में।
हाँ, चौबीस घंटे साथ रखती थी मैं उसको।
हम्म, तो ये तो आपका घर वाला तो फिर वो यही काम छोटे मोटे कामों में लगा रहता होगा, तो आपके घर में तो
हम उस समय हमने खेत कर रखा था, तब बच्चे नहीं थे मेरे साथ पास, हमने खेत कर रखा था, मैं मेरे सास से न्यारी थी।
हम्म
तो मेरे पति कहते हैं भाई इसे कोई ले जाना तो ले जाओ, मैं खेत का करूं कि मैं इसे संभालूं।
हम्म
हमारे पास पशु भी थे और खेत का भी काम, सब्जी भी चलती थी। और फिर मेरे पति मुझे संभाले कि खेत संभाले कि पशु संभाले।
हम्म हम्म हम्म। तो फिर आ, आ, मुझे आप अभी थोड़ी देर पहले जब हम लोग सेटिंग कर रहे थे कैमरे की, तो आप बता रहे थे कि आपके चर्च में आने के बाद प्रभु ने आपको संतान दी।
हाँ, प्रभु ने आने को
शादी के कितने साल हो गए थे आपकी, बच्चा कितने साल बाद हुआ?
आठ साल बाद हुआ।
8 साल बाद हुआ।
हाँ,
यानी कि वो दुष्टात्मा, ऐसा कहूँ कि दुष्टात्मा के कारण आ, मतलब भी आपके बच्चा नहीं हो रहा था, बच्चा नहीं हो रहा था।
बच्चे नहीं हो रहे, हाँ बच्चे नहीं हो रहे थे।
और जब प्रभु में आप आए तो फिर आपके बच्चा हुआ, 8 सालों के बाद बच्चा हुआ, बेटा दिया प्रभु ने आपको।
हाँ, प्रभु में आई तो प्रभु बाद मेरे को बेटा दिया परमेश्वर ने। हाँ।
तो फिर आप जैसे आप बीमार रहते थे तो फिर आपको आप चर्च आए,
हाँ, पहले तो बहुत ही और जगह भी फिरे, बहुत से पैसे भी लगाए उसमें, लोग जैसे बताते थे वैसे ही मेरे पति लेके जाते थे वे।
हम्म बहुत धार्मिक जगह पर और तांत्रिक जगह पर, कहीं भी सब जगह।
हाँ, कहीं भी जा बताते तो वहीं लेके जाते, कोई पैसे जितने मांगते उतने पैसे भी देते थे हम।
हम्म
तो इसमें हमारी सारी कमाई उसी में जा रही थी। हम घर में बीमार तो थे ही और प- पैसों के कारण भी तंगी थी, फिर भी हम पैसे दे रहे थे पर चंगाई नहीं आ रही थी।
हम्म
और परमेश्वर ने आ- परमेश्वर किसी ने हमें बताया चर्च के बारे में, तो हम परमेश्वर में आए, चर्च में आए, परमेश्वर ने हमें चंगाई दी।
फिर फिर हाँ, चर्च के बारे में यहाँ आप हमारे चर्च में यहाँ पर आए आप। हम्म हम्म नहीं, जब आप पहले दिन चर्च में आए तो पहले दिन चंगे हो गए, पहले दिन चंगे हो गए।
हाँ, यहाँ आने के बाद मुझे चंगाई मिली, परमेश्वर ने मुझे चंगाई दी और मैं ठीक हो गई। पहले दिन ही चंगी हो गई, पहले दिन ही चंगाई मिल गई मेरे को।
तो फिर मतलब पहले दिन चंगे हो गए, वो मसानियाँ मसूनियाँ निकल गई। यहाँ चर्च में आके खेलने लगे से ना वैसे निकल गई थी, वैसे निकले।
हाँ, वैसे ही निकल गई थी। यहाँ आते ही मेरे को एकदम हल्का महसूस हो गया और फिर मैं एकदम यहाँ बैठी तो मुझे ऐसा लगा जैसे परमेश्वर मेरे पास खड़े हैं सफ़ेद कपड़ों में।
और हम्म हम्म
मैंने परमेश्वर को देखा, पहले दिन ही परमेश्वर के दर्शन पाए और मैं चंगी हो गई,
पहले दिन ही दर्शन पाए, पहले दिन परमेश्वर के दर्शन पा लिए और पहले ही दिन मतलब दुष्ट आत्माएं भागी निकल गई।
चंगाई पा ली मैंने।
उसके बाद दुष्ट आत्मा नहीं आई, कभी नहीं आई।
हाँ, वो तो नहीं, कभी नहीं। वो तो बोलती थी हम ले जाएंगे इसको।
कब पहले कहते थे लेके जाऊंगी, मतलब साथ लेके जाऊंगी, यानी कि इसके अच्छा मियाद बंदी थी।
हाँ, मियाद बांधी थी। हाँ, मेरे पापा कहते थे ये तो मर जाएगी, मैं इसके साथ एक फोटो भी खिंचा लूं। अब मेरे पापा तो मर गए यार, पर अब मैं बैठी हूँ, परमेश्वर ने मुझे बचा लिया।
अच्छा अच्छा, आप आ, आपके पापा ये कहते थे भी ये ये तो इसकी मियाद है तो ये तो मर जाएगी, तो चल मैं इसके साथ फोटो करा लूँ, बाद में फोटो तो देखा करूंगा।
ये मर जाएगी। हाँ, फोटो तो देखा करूंगा।
तो, आ, तो आपके पापा बेचारे गए चले और आप अभी जीवित हो, मतलब ये है परमेश्वर ने जीवित दिया।
हाँ, वो चले गए। हाँ, परमेश्वर ने मुझे जीवन दिया। हाँ,
तो आप जब चर्च में आए तो फिर जो आपको वो दमा था, वो मशीन आप रखते थे, उसका क्या हुआ?
वो सब छूट गई, परमेश्वर ने सब कुछ सब में चंगाई दिया।
वो सब छूट गए। नहीं फिर आप आ, आप मशीन नहीं पास में नहीं रखते, कब कभी नहीं रखते, अब आप बिल्कुल कभी जरूरत नहीं पड़ी।
नहीं, कुछ भी नहीं करती, हाँ, कुछ भी नहीं करती, कभी नहीं जरूरत पड़ती। अब खेत का भी काम करती हूँ, घर का भी करती हूँ, सारा काम करती हूँ, सारा कुछ करती हूँ, बस
खेत का काम करते हो, घर का करते हो, झाड़ू लगाते हो, मतलब अब आप आप पैदल चलते हो सांस नहीं चढ़ता, जैसे पहले सांस ले नहीं लिया जाता था,
नहीं चढ़ती। पैदल तो पहले चला नहीं जाता, अब मैं पैदल यहाँ तक चर्च में भी अगर आना पड़े तो मैं पैदल आ जाती हूँ।
वहां से अपने घर से चर्च में पैदल आ जाते हो।
हाँ, पैदल आ जाती हूँ। कभी साधन ना मिले तो मैं पैदल भी आ जाती हूँ।
तो ये हाँ,
परमेश्वर ने मुझे चंगाई दी इस बीमारी से।
तो ये तो सात किलोमीटर मेरे हिसाब से सात सात किलोमीटर
हाँ, कभी साधन नहीं मिलता तो फिर मैं पैदल ही आ जाती हूँ।
सात किलोमीटर पैदल आ जाते चर्च में।
हाँ, परमेश्वर ने मुझे बहुत चंगाई दी है, जीवन दिया है नया।
सात किलोमीटर, ओके। तो प- परमेश्वर ने आपको चंगा पहले दिन, फिर आप बपतिस्मा लिया आपने?
हाँ, बपतिस्मा ले लिया मैंने।
हम्म, बपतिस्मा ले लिया।
हाँ, परमेश्वर ने मुझे बेटा दिया, आशीष दी।
और हम्म, आपका, आपके बे- हाँ, प्रभु ने आपको बेटा दिया, आपके, आपके पाप क्षमा हुए, आपका, आप, आपको, आपका, आपने धर्म बदल लिया क्या कुछ?
नहीं, धर्म हमारा वही है, हमने धर्म नहीं बदला।
अच्छा, तो अच्छा, तो प्रभु ने आ, मतलब आपके जीवन में काम किया, तो आप अ, पवित्र आत्मा पाया,
पवित्र आत्मा पाया, अन्य भाषा पाई। अब हाँ,
अन्य भाषा बोली, तो प- कब आपको अन्य भाषा मिली थी? जैसे बपतिस्मा लिया आपने, जब चर्च में आए आपने, दुष्ट आत्मा निकली जिस दिन आप चर्च में आए, उसके बाद अ, कितने दिन बाद आपने
बत्तीस मुझे करीबन पंद्रह दिन बाद पवित्र आत्मा मिल गई थी।
प- पंद्रह दिन बाद पवित्र आत्मा मिल गई, तो बपतिस्मा,
हाँ, बपतिस्मा बाद में लिया था मैंने।
अच्छा बपतिस्मा बाद में लिया, पहले पवित्र आत्मा मिल गया।
हाँ जी, पहले पवित्र आत्मा मिली, बाद में बपतिस्मा लिया था मैंने।
वाह, परमेश्वर का धन्यवाद करें।
बपतिस्मा मैंने डेढ़ महीने बाद लिया था।
डेढ़ महीने बाद बपतिस्मा लिया, पहले पवित्र आत्मा मिली, आप पहले अन्य भाषा बोलने लग गए, पवित्र आत्मा से भर गए,
हाँ। हाँ, फिर मुझे, मैंने फिर बपतिस्मा ले लिया।
फिर बाद में बपतिस्मा ले लिया।
हाँ, मेरा पूरा परिवार अब बपतिस्मा लिया हुआ है।
आपके पूरे परिवार ने, आपके पति ने बपतिस्मा लिया, सबने लिया है।
हाँ, मेरे पति नशा भी करने लग गए थे, परमेश्वर, हाँ, दारू पीना जैसे और भी जैसे खाना वगैरह।
पहले नशा करते थे, हम्म, हर तरह की, चलो कोई बात नहीं, नाम नहीं लेते अपने, तो वो न- पहले नशा करते थे और प्रभु में आकर आप बिल्कुल नशा नहीं करते।
हाँ। हाँ, बिल्कुल नशा नहीं करते हैं, चंगाई दी है।
सब परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। आप बिल्कुल ठीक हो आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
ओके, सो परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। कैसे अद्भुत चमत्कार करने वाला परमेश्वर है। और जब ये आई थी तो ऐसे थी जैसे मरी होती है ये, ठीक है। और यहाँ इसको चर्च में लेकर आए तो प्रार्थना इसके लिए की गई, बस इतनी सी प्रार्थना के प्रभु यीशु मसीह दया करो, बस इ- इतना, मतलब पूरे, मतलब इतना नहीं समय नहीं, बस इतना प्रभु यीशु मसीह दया करो। और प्रभु यीशु मसीह ने कितना बड़ा काम किया और पहले ही दिन इन्होंने प्रभु यीशु मसीह के दर्शन पाए और पंद्रह दिन के आसपास इन्होंने बपतिस्मे से पहले पवित्र आत्मा से ये भर गए और अन्य भाषा बोलने लगे। वाह, अद्भुत चमत्कार करने वाला हमारा परमेश्वर है। सब प्रभु यीशु मसीह आपको आशीष करे, आपके जीवन में काम करे। आमीन।